हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं t20worldcup के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये मैच दोपहर को साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है शेख जायद स्टेडियम अबू धाबी। तो दोस्तों आज के दोनों मैचेस सेम वेन्यू पे होने वाले हैं, ठीक है। और ये साउथ अफ्रीका के लिए इंपॉर्टेंट मैच है। बांग्लादेश ऑलमोस्ट नॉकआउट हो चुकी है टूर्नामेंट में, बट साउथ अफ्रीका अगर इस मैच को विन करती है तो लगी रहेगी टूर्नामेंट में, ठीक है। तो एक इंटरेस्टिंग मैच देखने को आपको मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों Telegram Channel से ज्वाइन होना, बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं Telegram Channel पे, मैं आपको देता रहता हूँ। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिलेगी, फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिलेगी, उस लिंक से Telegram Channel से ज्वाइन हो जाना। और जैसे ही Telegram Channel पर जाओगे पिछले मैचेस के रिजल्ट चेक कर लेना और उसके बाद ही आप लोग ज्वाइन करना, ठीक है। तो आपके लिए बेटर रहेगा। दोस्तों पिच रिपोर्ट की अगर बात करें तो अबू धाबी की पिच शारजा और दुबई की पिच से कुछ अलग पिच खेली है, ठीक है। दुबई में अगर आप लोग देखोगे तो बाउंसी विकेट से जो टीम टॉस जीत रही है वो मोस्टली मैचेस विन कर रही है। शारजा में पिचेस स्लो है, वहाँ पे भी जो टीम टॉस जीत जीत रही है मोस्टली मैच विन कर जाती है, ठीक है। बट यहाँ पे कुछ अलग देखने को मिला है, ठीक है। यहाँ पे इवन कॉन्टेस्ट देखने को मिला है। जितने भी मैचेस अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे जो पिछले चार मैचेस जो हुए हैं सुपर ट्वेल्व के, उसमें से दो मैचेस चेस हुए हैं और दो मैचेस में डिफेंड हुआ है, ठीक है। और पिछला ही मैच था जहाँ पे 160 अफगानिस्तान बना गई थी, बाकी तीन मैचेस में यहाँ पे रन नहीं बने थे। तो ये पॉइंट थोड़ा नोट करके चलोगे। और यहाँ पे स्पिनर्स को थोड़ा सा स्पिन टर्न भी मिलता हुआ दिखा था। जो ये डे मैच था अफगानिस्तान से नमीबिया का मैच, यहाँ पे टर्न मिल रहा था स्पिनर्स को, तो आपको फिर से स्पिनर्स को हेल्प मिलता हुआ दिख, दिख सकता है, because ये डे मैच रहेगा, देख के चलना। और बैट्समैन थोड़ा बहुत स्ट्रगल कर सकते हैं, बट स्टिल क्वालिटी बैट्समैन यहाँ पे रन बना सकता है। दोस्तों बात करते हैं बांग्लादेश की, तो सुपर ट्वेल्व के जो भी तीनों मैचेस उन्होंने खेले, तीनों की तीनों ये लोग अब तक हार चुके हैं। और एक बड़ी न्यूज इनके लिए कि शकीब अल हसन रूल्ड आउट हो चुके हैं, पूरे टूर्नामेंट में आपको नहीं दिखने वाले, मतलब जो बचे हुए दो मैचेस में नहीं दिखेंगे, ठीक है। तो उनके जगह पर मेरे हिसाब से इस टीम में इस मैच में खेलेंगे शमीम हुसैन। हो सकता है नसीम नसूम अहमद खेलते हुए दिखे, बट इनके ऊपर थोड़ा सा इंजरी का इशू चल रहा है और मेरे हिसाब से अनअवेलेबल रहने वाले इस मैच में, तो शमीम हुसैन के ज़्यादा चांसेस बनेंगे, ठीक है। अब शकीब अल हसन के ना होने की वजह से इनके मेन चार बॉलर्स रहेंगे ये चारों, ठीक है। अब फिफ्थ बॉलर का काम मेरे हिसाब से लगभग करेंगे यहाँ पे महमूदुल्लाह, आफिफ हुसैन और सौम्य सरकार, ये तीनों मिलके आपको फिफ्थ बॉलर का काम करते हुए दिखेंगे। बट अगर ये चाहते हैं प्रॉपर फिफ्थ बॉलर खिलाना तो फिर हो सकता है रुबेल हुसैन आपको खेलते हुए दिखे, ठीक है। ये चेंज हो सकता है, देख के चलना। दोस्तों बात करते अब तक हुआ कि मोहम्मद नईम दो मैचेस में रन इनके बने जरूर है, बट बाकी तीन मैचेस में इनके रन नहीं बने। एज ओपनर अच्छे बैटर है, बट स्ट्रगल किया है कुछ मैचेस में। लिटन दास का पूरा टूर्नामेंट उतना अच्छा रहा नहीं है। पिछले मैच में अगर देखोगे फोर्टी फोर बने थे फोर्टी थ्री बॉल्स में, बट स्टिल स्ट्रगल कर रहे हैं। सौम्य सरकार सिर्फ दो ही मैचेस खेले, पिछले मैच में अच्छे लगे थे, जब सेवेंटीन इन्होंने बनाए थे अच्छे लग रहे थे। मुशफिकुर रहीम ने कुछ अच्छी पारियाँ खेली, fifty seven not out, twenty nine thirty ball, पिछले मैच में सिर्फ एट रन बनाए थे, पर इनका फॉर्म अच्छा लगा है। महमूदुल्लाह की बात करें, इनका फॉर्म भी ठीक रहा है, एज अ फिनिशर इन्होंने अच्छा काम किया है।
आफिफ हुसैन बड़े शॉट लगा लेते हैं। नूरुल हसन मेरे हिसाब से पिछले मैच में भी नहीं खेले थे, पिछले दोनों मैचेस में नहीं खेले हैं। मेहंदी हसन भी बड़े शॉट लगा लेते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं बॉलिंग की, तो नसुम अहमद पिछले मैच में खेले नहीं थे और दो मैच में इन्होंने तीन विकेट्स निकाली थी, अच्छे स्पिनर है, थोड़े खेलने के चांसेस कम है बिकॉज ऑफ इंजरी, बट अगर खेलते इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे बिकॉज इस टीम के पास क्विंटन डिकॉक टॉप ऑर्डर में लेफ्ट हैंडेड है, बाकी सारे राइट हैंडेड है और फिर उसके बाद डेविड मिलर आते हैं, ठीक है। तो इनका रोल इंपॉर्टेंट रहेगा अगर खेलते हैं। तस्कीन अहमद की बात करें तो पिछले मैच में खेले जरूर थे, कोई विकेट नहीं मिला था, बट बॉलिंग अच्छी करी थी। ओवरऑल चार मैचेस खेल चुके, तीन विकेट्स निकाल चुके हैं। मुस्तफिजुर रहमान इनके मेन पेसर है। विकेट्स की अगर बात करें तो टोटल छः मैचेस में से तीन मैचेस में विकेट निकाली, तीन मैच में आठ विकेट से और बाकी तीन मैच में एक भी विकेट नहीं है, बट ओवरऑल अच्छी बॉलिंग रही है। शोरीफुल इस्लाम पिछले मैच में हमारे लिए मैच विनर रहे थे, दो विकेट ले गए थे, डिफरेंशियल प्लेयर का इन्होंने काम किया था। दो मैच में ये भी तीन विकेट निकाल चुके, इनकी बॉलिंग भी अच्छी रही है। मेहंदी हसन की बात करें, ये भी इंपॉर्टेंट पिक है, as a left arm sorry right arm off break spin इन्होंने बॉलिंग अच्छी करी, प्लस ये आपको बैटिंग दे देते हैं, देख के चलोगे। आफिफ हुसैन पार्ट टाइम बॉलर है, महमूदुल्लाह पार्ट टाइम बॉलर है, बट अगर फिफ्थ बॉलर नहीं खेलता है तो ये आपको महमूदुल्लाह, आफिफ हुसैन, सौम्य सरकार ये बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं साउथ अफ्रीका की, तो अच्छा फॉर्म इन्होंने अब तक किया है, तीन मैचेस में से दो मैचेस जीते हैं और अगर इस मैच को विन करते तो ये बने रहेंगे और जो इनका लास्ट मैच रहेगा अगेंस्ट इंग्लैंड वो फिर बहुत मैटर करेगा, बिकॉज जहाँ पे उस मैच में जो विन करेगा उसके चांसेस बनेंगे क्वालिफाई होने के लिए, ठीक है। तो ये अगर इस मैच को मतलब मोस्ट लाइकली विन कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी और बैटिंग ऑर्डर भी कुछ इसी तरीके से आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इंजरी इश्यूज एक तबरेज़ शम्सी के साथ है, एक डेविड मिलर के साथ है, ठीक है, बट मोस्ट लाइकली ये दोनों खेल जाएंगी बिकॉज इंपॉर्टेंट मैच है। अब हुआ कि अब तक दोस्तों क्विंटन डिकॉक दो मैचेस खेले हैं, सेवन रन और ट्वेल्व रन की इन्होंने पारियाँ खेली है, बहुत रन नहीं बने अब तक, बट क्वालिटी प्लेयर है और आपको रन बनाते हुए दिख सकते हैं। रिजा हेंड्रिक्स का फॉर्म अच्छा है, इन्होंने एक थर्टी नाइन की इंपॉर्टेंट पारी खेली थी। टेम्बा बहुमा ने पहले दो मैच में ज़्यादा रन नहीं बनाए, बट पिछले मैच में इंपॉर्टेंट फोर्टी सिक्स की पारी खेली थी, जरूर फोर्टी सिक्स बॉल्स इन्होंने ले लिए थे, बट ठीक लग रहे थे। रासे वेंडर दुसेन उतने अच्छे लगे नहीं अब तक वर्ल्ड कप में, जरूर इन्होंने वार्म अप मैच में बहुत अच्छी पारी खेली थी अगेंस्ट पाकिस्तान, बट अब तक ज़्यादा रन नहीं आए। फोर्टी थ्री की पारी जरूर आई थी, बट फिफ्टी वन बॉल्स लिए थे। एड, एडम मार्करम इनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर रहे बैटिंग सेक्शन में, बिकॉज इन्होंने परफॉर्म किया है, फोर्टी रन फिफ्टी वन रन अच्छे लगे हैं। हेनरी क्लासेन पिछले मैच में खेले नहीं थे। डेविड मिलर की बात करें, इन्होंने ट्वेंटी थ्री मैच विनिंग पारी खेली थी थर्टीन बॉल में, नॉट आउट। लास्ट ओवर में जो दो बॉल में दो सिक्सेस लगाए थे, मैच विनिंग रहे थे, इनका फॉर्म ठीक है, मतलब ये बड़े शॉट लगा लेते हैं। प्रिटोरियस ने अब तक रन नहीं बनाए। कगिसो रबाडा ने थर्टीन की अच्छी पारी खेली थी पिछले मैच में, सेवन बॉल में एक सिक्स भी लगाया था, तो ये भी रन बना लेते हैं। अब बात करते हैं बॉलिंग की, तो कगिसो रबाडा तीन मैच में इनके नाम पे दो विकेट से। Aiden Markram right arm break spinner है, सामने लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन रहेंगे तो ही ये बॉलिंग करते हुए आपको दिखेंगे और रहेंगे left handed batsman. Mohammad Naeem open करते हैं, सौम्य सरकार वन डाउन आएंगे, वो भी लेफ्ट हैंडेड है। आफिफ हुसैन शायद से लेफ्ट हैंडेड है, तो इनके पास लेफ्ट हैंड बैट्समैन रहेंगे, तो ये इन, इनका रोल इंपॉर्टेंट रहेगा।
एनरिक नॉर्जे की बात करें, बॉलिंग बहुत अच्छी रही, तीन मैच में पाँच विकेट्स निकाल चुके हैं। केशव महाराज की बात करें, ये तीन मैच में तीन विकेट्स निकाल चुके हैं। तबरेज़ शम्सी की बात करें, ये भी तीन मैच में चार विकेट निकाल चुके हैं। ड्वेन प्रिटोरियस इनके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहे, इन्होंने तीन मैच में अब तक छः विकेट्स निकाली है और बॉलिंग इन्होंने डेथ में करी है, जितनी भी बॉलिंग इन्होंने करी है पिछले दो मैचेस में सारी डेथ में करी है और इनके मेन डेथ बॉलर निकल के आए हैं। ये अगेन इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, देख के चलना। दोस्तों बात करते हैं हेड टू हेड स्टैट्स की, तो दोनों टीम्स के बीच में जो हुए हैं मैचेस, साउथ अफ्रीका ने छः मैचेस विन किए, बांग्लादेश ने जीरो मैचेस विन किए टू थाउजेंड सिक्स से टू थाउजेंड सेवनटीन तक, ठीक है। टू थाउजेंड सेवनटीन के बाद दोनों टीम्स के बीच में शायद से कोई मैच हुआ नहीं है। बांग्लादेश की ओर से देखोगे तो किसी ने भी रन नहीं बनाए उतने, मतलब सौम्य सरकार के जरूर फोर मैचेस में वन थर्टी फाइव रन से साउथ अफ्रीका के सामने, बट बाकी प्लेयर्स के रन नहीं है, ठीक है। वही देखोगे मोस्ट विकेट से मोहम्मद सैफुद्दीन आपको जरूर दिखेंगे, बट ये रूल्ड आउट हो चुके हैं। मुस्तफिजुर रहमान दो मैच में सिर्फ एक विकेट है, रुबेल हुसैन दो मैच में एक विकेट है। साउथ अफ्रीका की ओर से सिर्फ क्विंटन डिकॉक और डेविड मिलर ने ही मैच खेला है बैटिंग सेक्शन में श्रीलंका के सामने, जहाँ पे क्विंटन डिकॉक ने अच्छा किया है। मिलर ने भी हंड्रेड की पारी खेली एक चार मैचेस में, ठीक है। और मोस्ट विकेट्स में आपको दिखेंगे रबाडा एक मैच में दो विकेट और प्रिटोरियस में एक मैच में एक विकेट। तो ज़्यादा क्रिकेट दोनों टीम्स के बीच में पिछले कुछ समय में हुआ नहीं है, तो हेड टू हेड स्टैट्स मेरे हिसाब से उतने ज़्यादा मैटर नहीं करेंगे। सो दोस्तों अगर मैचेस ही नहीं हुए कुछ पिछले टाइम से दोनों टीम्स के बीच में, तो यार प्लेयर बैटर्स भी कुछ इंपॉर्टेंट निकल के नहीं आते हैं, तो उस पर भी टाइम वेस्ट करने में कोई मतलब नहीं बनेगा। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, बट ये मैच मुझे रिस्की लग रहा है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट उस तरीके से ही करके चलोगे। मतलब साउथ अफ्रीका अगर पहले बॉलिंग करती है तो फिर भी मैच ठीक रहेगा, बट अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करती है तो ये मैच रिस्की बन सकता है। So try to invest less, ठीक है, और स्मार्टली खेलना। विकेट कीपर सेक्शन में आपको मिलेंगे दो प्लेयर्स खेलते हुए, क्विंटन डिकॉक, लिटन दास, ठीक है। क्विंटन डिकॉक ऑब्वियसली फॉर्म मतलब दोनों ने उतने ज़्यादा रन नहीं बनाए, बट क्विंटन डिकॉक एक साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते हैं, बेटर प्लेयर है, तो हम लोग क्विंटन डिकॉक के साथ चलेंगे। बाकी लिटन दास को आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, पब्लिक ने इनको लिया भी है तो आप लोग लेके चल सकते हो, ठीक है। बाकी क्लासन के खेलने के चांसेस कम है, अगर मिलर फिट नहीं है तो फिर क्लासन खेल सकते हैं। नूरुल हसन के भी थोड़े चांसेस कम रहेंगे खेलने के। बैटिंग सेक्शन मुशफिकुर रहीम लेके चलेंगे। यहाँ पे अगर देखोगे तो मैं उसका रिजा हेंड्रिक्स को लेके चलूँगा बिकॉज ओपन करेंगे, ठीक है। पिछले मैच में रन नहीं आए तो पब्लिक ने लिया नहीं है, बट मैं इनको प्रेफर करूँगा। थोड़े क्रेडिट्स के इश्यूज है तो थोड़ी सी दिक्कत ही आएगी, उसी रीज़न की वजह से मैं रास्ते वेंडर दूसरे को यहाँ पे ड्रॉप कर रहा हूँ बिकॉज मेरे पास क्रेडिट्स नहीं है और मुझे आके बॉलर पे फोकस करना है, तो मैं राशि वेंडर दूसरे को ड्रॉप करूँगा। याद रखना वन डाउन आते हैं, क्लास प्लेयर है, ज़्यादा फ्लॉप होते नहीं, कंसिस्टेंटली रन बनाते हैं। पिछले मैच में रन नहीं बने हैं मतलब, तो ये रन बनाते हुए आपको दिख सकते हैं इस मैच में पर्टिकुलरली, और स्पिनर को ये बहुत अच्छा खेल लेते हैं। इनको ड्रॉप करना एक बड़ा रिस्क है, बट मुझे बॉलर फेवर करके चलना है तो मैं अभी के लिए इनको ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी महमूदुल्लाह है, इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। फिर बॉलर अगर नहीं खेलता तो महमूदुल्लाह आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख सकते हैं, तो मैं इनको अभी के लिए लेके चलूँगा। आपके पास नईम शेख के ओपन करते कुछ अच्छी पारियाँ इन्होंने खेली है, और जब अच्छा मतलब जब सेट हो जाते हैं तो चालीस पचास साठ बना जाते हैं, देख के चलना।
बहुमा एक अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे। साउथ अफ्रीका अगर पहले बैटिंग करती है तो इनका रोल इंपॉर्टेंट रहेगा एट नंबर फोर, इनको आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करना। सौम्य सरकार भी बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक है बिकॉज ये वन डाउन आएंगे। फिफ्थ बॉलर अगर नहीं रहते तो एक से दो और बॉलिंग भी देंगे, इनका रोल इंपॉर्टेंट रहेगा, विकेट ले जाते हैं जनरली ये और बैटिंग में अच्छे रन बना सकते हैं, ट्राई कर सकते हो। बाकी मिलर को रिकमेंड नहीं करूँगा, आफिफ हुसैन को रिकमेंड नहीं करूँगा फॉर स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में फिर भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे ये जो शमीम हुसैन मैंने बताया था, इनका ही नाम मतलब यही शमीम पटवारी है और थोड़े बैटर मतलब बॉलिंग थोड़ी बहुत कर लेते हैं बट बहुत कम चांसेस रहेंगे यहाँ पे बॉलिंग करने के, बट बैटिंग दे सकते हैं, फिनिशर का काम कर सकते हैं, बड़े शॉट ये लगा लेते हैं, देख के चलना। चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। मार्करम, मेहंदी हसन, ये दो मेन पिक्स मैं सबसे पहले अपनी टीम में रख रहा हूँ। उसका ड्वेन प्रिटोरियस है, ठीक है। प्रिटोरियस को अगर लेता हूँ ना, मेरे पास थोड़े से क्रेडिट्स के इश्यूज आ जाएंगे। पब्लिक इनको लेके चल रही है, आप लोग भी बिल्कुल इनको लेके चल सकते हो। साउथ अफ्रीका अगर पहले बॉलिंग करती है तो फिर मैं इनको ज़रूर अपने टीम में रखूँगा, बट अगर साउथ अफ्रीका सेकंड बॉलिंग करती है तो हम लोग इनको ड्रॉप कर सकते हैं। वी एन मल्डर के खेलने के चांसेस बहुत कम है। चलते बॉलिंग सेक्शन में Anrich Nortje, Mustafizur Rahman, Tabraiz Shamsi important picks है तीनों, मैं तीनों को प्रेफर करूँगा। अब यहाँ पे कगिसो रबाडा के 9.5 क्रेडिट्स है और इसी वजह से मैंने रासी वेंडर दुसन को ड्रॉप किया है रबाडा को लेने के लिए, ठीक है। बस यही एक रीज़न है कि मुझे यहाँ पे रासी वेंडर दुसन को ड्रॉप करना पड़ा है बिकॉज मेरे पास क्रेडिट्स नहीं बचेंगे, तो मैंने यहाँ पे रबाडा को ले लिया, ठीक है। अब बचते दोस्तों साढ़े आठ क्रेडिट्स, कोई भी आप प्लेयर ले सकते हो अपने हिसाब से। यहाँ पे शोरिफुल इस्लाम जिन्होंने अच्छी बॉलिंग करी थी पिछले मैच में ले सकते हो। इसके बाद केशव महाराज बहुत अच्छे पिक है as a left arm orthodox spinner, मैं इनको ले सकता हूँ, मेरे इलेवन प्लेयर और डिफरेंशियल प्लेयर का काम कर सकते हैं, गेम चेंजर का ये काम कर सकते हैं, तो बिल्कुल प्रेफर करना। बाकी और कोई मुझे खेलता हुआ नहीं दिखता है। यहाँ पे नसूम अहमद खेलते हुए दिखे तो एक इकलौते लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर रहेंगे फिर बांग्लादेश की टीम में और पूरे चार ओवर डालेंगे, तो इनका रोल इंपॉर्टेंट रहेगा, देख के चलना। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में कोई और प्लेयर नहीं है। बैटिंग सेक्शन में चाहो तो ओपनर नईम शेख ले सकते हो, डिफरेंशियल प्लेयर सौम्य सरकार भी ले सकते हो, टेम्बा बावुमा भी ले सकते हो। इलेवन प्लेयर आपकी चॉइस रहेगी, आप लोग जिसे चाहो उसे ले लो। अभी के लिए हम लोग मैं क्या मैं यहाँ पे क्या करूँ, केशव महाराज के साथ जा रहा हूँ और दोस्तों कुछ इस तरीके से बनेगी मेरी टीम। याद रखना रास्ते वेंडर दुसेन को ड्रॉप करना जस्ट यही है कि मेरे पास क्रेडिट्स नहीं है, मुझे रबाडा को लेना था। जहाँ पे आपका आपके पास क्रेडिट्स है, केशव महाराज को ड्रॉप करके क्या करोगे, रास्ते वेंडर दुसेन को आप लोग यहाँ पे सिंपली ले लेना। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की, तो यहाँ पे मार्करम को मैं सबसे पहले दे रहा हूँ कैप्टनसी। अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करेगी तो मैं मार्करम को मैं कैप्टनसी दे के ही चलूँगा, बट अगर साउथ अफ्रीका सेकंड बैटिंग करती है ना तो फिर मैं बॉलर्स को फेवर करके चल सकता हूँ, ये पॉइंट थोड़ा नोट करके चलना। अभी के लिए मार्करम कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी में क्विंटन डिकॉक को दे रहा हूँ। बाकी अगर साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग करती है तो मैं रबाडा या फिर एनरिक नोकिया को कैप्टनसी या फिर वाइस कैप्टनसी दे सकता हूँ, ये नोट करके चलना, ठीक है। और कैप्टन मतलब मान के चलो अगर साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग करती है तो रबाडा को हम लोग दे देंगे मोस्टली कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी क्विंटन डिकॉक, या फिर हम लोग रिवर्स कर सकते हैं, ये पॉइंट नोट करके चलोगे। बट अगर साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करती है तो Aiden Markram captaincy, Quinton de Kock vice captaincy, ठीक है।
बाकी दोस्तों श्रीलंकन टीम में सॉरी बांग्लादेश टीम में से अगर कोई लग रहा है आपको कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए आप लोग बिल्कुल प्रेफर कर सकते हो। बाकी ये जस्ट इनिशियल टीम है, ठीक है। और याद रखना केशव महाराज की जगह पे रासम वेंडर दूसरे लेना जहाँ पे आपके पास क्रेडिट्स है। फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी अकॉर्डिंग टू टॉस। मैंने आपको जो बताया अभी पहले बैटिंग सेकंड बैटिंग वाला फंडा, तो अकॉर्डिंग टॉस हम हमारी फाइनल टीम चेंज होगी और फाइनल टीम मैं आपको Telegram Channel पे जरूर दूंगा। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी फर्स्ट कमेंट में, तो ज्वाइन जरूर हो जाना। पिछले मैच के रिजल्ट्स भी चेक कर लेना। वीडियो पसंद पसंद आएगा वीडियो को लाइक कर देना। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.